नमस्कार, Darsh News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। तो इस वक्त की बड़ी खबर संसद से सामने आ रही है, जहां पर संसद में नारी शक्ति वंदन विधेयक यानी कि महिला आरक्षण बिल पास हो गया है और अब महिलाओं को संसद में और विधानसभा में 33% रिजर्वेशन जो है वो मिलेगा। बता दें कि कल से इस पर चर्चा हो रही थी और आज ये बिल पास हो गया है। चार सौ चौवन बहुमत जो है इसे मिले हैं और काफी देर से इस पर चर्चा चल रही थी, कल से ही इस पर चर्चा चली और राहुल गांधी भी अपना वक्तव्य देते हुए नजर आ रहे थे, जिसके बाद अमित शाह ने भी अपनी बातें रखी, बिल के बारे में समझाया। कानून मंत्री उन्होंने भी बिल के बारे में बताया कि आखिर इस बिल से क्या फायदा होगा। 27 सालों से अटका हुआ ये बिल 8 बार रिजेक्ट होने के बाद अब 9वीं बार ये बिल जो है वो संसद में पेश किया गया और 9वीं बार में इसे सबका बहुमत मिला और जिसके बाद ये बिल पास हो चुका है। तो ये महिलाओं के लिए खुशखबरी है कि 33% रिजर्वेशन जो है वो महिलाओं को मिला है। 543 सीटों में से 181 सीटें अब महिलाओं की होंगी। 181 सीटों पर संसद में महिला होंगी। इस पर चर्चा चल रही थी कल से ही और लगातार चर्चा हो रही थी, बहस हो रही थी, लोग समझने की से कोशिश कर रहे थे। पक्ष और विपक्ष की तरफ से भी जो श्रेय लेने की होड़ थी वो मची हुई थी, लेकिन आखिरकार अब ये विधेयक पास हो चुका है। वहीं काफी देर से गृह मंत्री अमित शाह का भाषण भी चल रहा था लोकसभा के अंदर और इसके पहले, ठीक पहले राहुल गांधी ने भी अपनी बातें रखी थी और जब बहुमत जो है वो मिला इस विधेयक को, इसके बाद ओम बिरला ने असदुद्दीन ओवैसी से भी पूछा कि अब आपके पक्ष में कोई नहीं है और जिसके बाद ये बिल पास हो गया। तो इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर महिला आरक्षण बिल जो है वो पास हो चुका है और 33% रिजर्वेशन अब लोकसभा में और विधानसभा में महिलाओं को मिलेगा। Darsh News में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।